जमीन से 480 फिट उंचे और 5000 साल पहले बने इन मिस्र के पिरामीड्स के अंदर ऐसा क्या था जिसको सिर्फ देखने के लिए रिसोचर्स ने एक रोबोटिक क्यामरा पिरामीड के अंदर भेजा लेकिन एक जगा पर आकर ये रोबोटिक क्यामरा रुक गया क्योंकि अब उसक के सामने एक पत्थर का बहुत बड़ा स्लाब आ गया था रिसोचर का मानना था कि इस पत्थर की दिवार के उस पार जरूर कोई ऐसा राज छुपा है जो पिछले 5000 सालों से दफन है लेकिन ये राज उनको हर कीमत पर जानना था इसलिए उन्होंने रोबोटिक कैमरे के नहीं देखा गया था कुछ लोग सिर्फ यही देखकर हैरान रह जाते हैं कि 5000 साल पहले बने ये पिरामीट कैसे एक ही तरह के बने हुए हैं कैसे इनके बीच दबी जमीन का लेवल एक बराबर समतल है ये सब कुछ हैरान करने वाला जरूर है लेकिन यकीन मानिये लेवल में होना या उंचे उचे पत्थरों का इकठा होना रहसे में लगता है तो पिरामीट का सबसे बड़ा रहसे उन पिरामीट के सीक्रेट चैम्वेर्स में चिपा हुआ है आय relativ में जानते हैं दोस्तो जब भी कोई वेक्ती पिरामीड देखता है तब उनके मन में सबसे पहला सवाल यही आता है कि इन्हें कैसे बनाया गया होगा और उसके बाद वो सोचता है कि इन्हें आखर क्यों बनाया गया कैसे बनाया गया इसका जवाब आपको पिछली वीडियो में हम दे चुके हैं जिसका लिंक आपको वीडियो के एंड में एंड स्क्रीन पर मिल जाएगा दुनिया भर के आर्केलोजिस्ट मानते हैं कि हो ना हो इस क्यों का जवाब गीजा के पिरामीड में ही मिल जाएगा वैसे तो मिस्र में सौ से ज़ादा पिरामीड्स है और सब पिरामीड इस तरह से बने हैं कि उन्हें देखकर आपको हरानी और डर दोनों का एसास होता है लेकिन गीजा के पिरामीड वो पिरामीड हैं जिन में आर्केलोजिस्ट को लगता है कि रहसे का सामाधान मिल सकता है इसका कारण है वो एक्सरेल लाइट जिसने आर्केलोजिस्ट को ये यकीन दिला दिया था कि गीजा के परामीड जरूर कुछ ना कुछ छुपा कर बैटे हैं जिसे ढूडा जाना बहुत जरूरी है अगर शुरू से जाने तो ये कहानी स्टार्ट होती है साल 1889 में पहली बार आर्केलोजिस्ट को परामीड की दिवार में एक ऐसा सुराग नजर आया जिसे एक दरवाजे के तौर पर यूज किया जा सकता था लेकिन वो सुराग बहुत छोटा था फिर भी उससे जब किसी तर तरह की भाशा भी होती है अब तक ना तो मेसोपोटामिया की खोज हुई थी और ना ही सिंदु घाटी सब बैता को डूंडा गया था उस दिन से शुरू हुई आर्केलोजिस्ट की ये खोज आज तक चल रही है लेकिन इसमें एक माइल स्टोन भी है जिसने इस खोज को एक पिरामीड में गए तो ने ये समझ में आया कि ये एक तरह की कबरगा है और यहां दरवाजे में बड़ी ग्रेनाइट की ताबू देखकर वो ये समझ गए कि इसे बनाने के पीछे कोई बहुत बड़ा मूटिव होगा यहां से आगे जो कई तरह की खोजे हुई उसमें ये समझ आया कि पिरामीड और दो हिस्सों में बटे हुए हैं और वो हिस्से हैं किंग्स चैंबर और क्वीन्स चैंबर ये दोनों है हिससे पिरामीड को दो भागों में बाटते होंगे इस तरह का कोच अंदाजा पहले आर्केलोजिस्ट को था लेकिन फिर उन्होंने पिरामीड पर एक्सरे करणों की बोचहार मार कर देखा और उन्हें जो नजर आया उससे वो हिल गए यहां सर्फ क्वीन्स चैंबर या किंग्स चैंबर ही नहीं बलकि एक खास तरह का चैंबर भी मौजूद था जो कि इन दोनों के उपर और पिरामीड की नोग के ठीक नीचे था इसे देखकर आर्केलोजिस्ट हैरान रह गए और इससे नाम दिया सीक्रेट चैंबर अब समय था इस चैंबर तक पहुँचने का लेकिन कैसे जो चैंबर इतना सीक्रेट हो कि सौ सालों में पिरामीड के अंदर बाहर होते हुए भी आर्केलोजिस्ट उसे देख नहीं पाए उस चैंबर तक कैसे पहुँचा जा सकता था इसका रास्ता शुरुवात में किसी को समझ में नहीं आया क्योंकि ये चैंबर बाकी के दोनों चैंबर से इस तरह से लगा हुआ है कि अगर इंसान को वहां तक पहुचना है तो पिरामीड को तोड़े बिना वहां नहीं पहुचा जा सकता ऐसे में कई सालों तक सर्फ आर्केलोजिस्ट यहां आते पिरामीड को रेज के जरिये स्कैन करते और मन मसूस कर चले जाते गीजा के ये तीनों पिरामीड चाहे बड़े वाले दोनों हो या फिर छोटा वाला एक इन तीनों के अंदर ही वो सीक्रेट चैमबर मौजूद है और वो सीक्रेट चैमबर आखों के सामने होने के बावजूद खोला नहीं जा सकता था समस्या ये थी कि कोई इंसान वहाँ पहुँच नहीं सकता था लेकिन क्या हो अगर कोई रॉबर्टिक कैमरा वहाँ भेजा जाए यही सोचकर एक रॉबर्टिक कैमरा बनाय गया और वो बनाने के बाद उसे पिरामीड के बीच बने सुराक में इस तरह से दोड़ाया गया कि वो किंग्स चैमबर या क्वीन चैमबर से होते हुए सीक्रेट चैमबर तक चला जाए आर्केलोजिस्ट रॉब रिचर्डसन को पहले ये लगता था कि हो ना हो इन चैमबर्स के जरियो उपर जाने का रास्ता जरूर होगा लेकिन उस रोबोटिक कैमरे को निचले दोनों चैमबर्स में घुमाने के बाद उने समझ आया कि ये तीनों चैमबर्स आपस में जुड़े हुए नहीं है मगर सीक्रेट चैमबर तो खोलना ही था बले ही उसके अंदर इनसान ना जा पाएं क्योंकि एक छोटा सा कैमरा भी अंदर जाकर अपना काम कर सकता था ऐसे में रॉबर्ट रिचर्डसन ने अपने एक आर्केलोजिस्ट दोस्त डॉक्टर तेजे चियूंग से बात की और अगले पांस साल वो कुछ ऐसा बनाने में लग गए जो रोबोट भी हो, कैमरा भी हो और साथ में वो पिरामीट को ड्रील भी कर सके और इतना सब उन्हें 20 सेंटिमिटर साइज की सीमा में रहते हुए करना था क्योंकि एक मिलिमिटर भी बड़ा गैजट पिरामीट के अंदर ट्रैबल नहीं कर पाएगा काफी कोशिशे करने के बाद, पात सालों में आखरकार उन्होंने ऐसा कुछ बना ही लिया इसे बनाने के बाद, उन्होंने उस रोबोटिक कैमरे को किंग्स चैमबर में फिर से छोड़ दिया और ये उस दिवार तक पहुँच गया, जिसके पार सीक्रेट चैमबर था यहां का रोबोटिक कैमरे ने अपने ड्रिलिंग फीचर का प्रयोग किया और साथियो पहली बार हम उस जगह पर थे, जिससे सीक्रेट चैमबर कहा जाता है इसके अंदर घोर अंधेरा था, लेकिन जब रोबोटिक कैमरे की लाइट की मदद से देखने की कोशिश की गई तो ये नजर आया कि ये जगह भी एक कबरगा जैसा ही है जिसमें बहुत बड़े-बड़े शब्दों में जमीन के उपर कुछ लिखा गया है दरसल पुरानी सब्वेताओं में जब भी इंसान किसी दूसरे इंसान के पढ़ने के लिए कुछ लिखता था तो उसे वो दिवारों पर ही लिखता था जैसे माया सब्वेता के निशान हो या समराट अशोक के पाली और संस्कृत लैंग्विज के संकेद लिकिन इसे आसमान की तरफ लिखा गया था जमीन पर लिखा गया था ये टेक्स्ट उस भाशा में नहीं था जो कि निचली दिवारों पर उकेरा गया था दोनों भाशाओं के बीच ये अंतर ये असमानता बताती है कि लिखा गया टेक्स्ट हमारे लिए नहीं था तो फर्क किसके लिए लिखा गया था इसका एक जबाब ये भी था कि हो सकता है कि इस टेक्स्ट को यहां काम करने वाले मजदूरों के लिखा गया हो यहां तकरीबन 20-30,000 मजदूरों ने काम किया था और उम्मीद थी कि यह उसी से जुड़ा हुआ कोई इंस्ट्रक्शन होगा लेकिन आपको जानकर हरानी होगी कि यहां के मजदूर भी शाही परिवार का हिस्सा थे क्योंकि जब उनके स्कैल्टन को एनलाइस किया गया तो यह पता चला कि उनकी भी सरजरी होती थी और उनकी टूटी हडियों का इलाज भी किया जाता था यानि कि जिसे इतनी मेडिकल सुविदा दी जारी हो वो दास तो हो नहीं सकते ऐसे में उसके लिए अलग भांशा लिखने की थियरी सटीक नहीं लगती लेकिन एक थियरी और है जिसमें शायद इसका सटीक जबाब दिया गया है यह थियरी है ओरायन का रलेक्शन थियरी दरसल जब भी गीजा के पिरामीड को देखा जाता है तो एक बात नजर आती है यह पिरामीड ना तो एक ही शेप के हैं और ना ही एक ही लाइन में जबकि 5000 साल पहले लोग चाहते तो इन्हें एक शेप में भी बना सकते थे और एक लाइन में भी हलाकि एजिप्ट के आरकेलोजिस्ट का ये मानना तो था कि हो ना हो इनके बीच कोई पैटर्न जरूर होगा और ये पैटर्न नजर आया रॉबर्ट बाउवेल को जिन्होंने देखा कि ये तीनों पिरामीड ओरायन स्टार के बीच में मौजूद स्टार्स की तरह है बीच का स्टार बड़ा होना और बगल का थोड़ा सा छोटा और सबसे कोने वाला स्टार की लाइट डीम होना इन तीनों ही चीजों को गीजा के पिरामीड में देखा जा सकता है और आयन्स बेल्ट से इस समबंद को सीक्रिट चेमबर में लिखी एक अनों की भाशा ये चीजे बताती है कि पिरामीड भले ही जमीन पर हो लेकिन इनकांत्रिक से कोई ना कोई समबंद जरूर है ये समबंद हमें तब पता चल पाएगा जब किसी तरह से सीक्रिट चेमबर के अंदर पहुंच कर वहां लिखी भाशा को डिकूट किया जा सकेगा उसके पहले तो हम सिर्फ ये अंदाजा ही लगा सकते हैं कि आखर उस सीक्रिट चेमबर में है क्या और इन पिरामीड को क्यों बनाया गया होगा वैसे दोस्तों आपको क्या लगता है इन पिरामीड को बनाने की क्या वजह रही होगी अपना जवाब कॉमेंट बॉक्स में जरूर शेयर कीजेगा